नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पर। मैं हूं Rajan Mahajan और आप आज हल करेंगे UPTET 2021 का एग्ज़ाम, जो कि अब रद्द भी हो चुका है। बड़े दुख की बात है, लेकिन फिर भी इसके साथ हम लोगों को इन सभी प्रश्नों के आंसर जान लेना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हर एक एग्ज़ाम को अपनी तरफ से पॉजिटिव वे में लेना चाहिए। एग्ज़ाम कैंसिल होता है कोई बात नहीं, लेकिन हम उस एग्ज़ाम के जो आने वाले प्रश्न थे उसमें उनका आंसर सही समझें और उसके साथ साथ अपनी जो तैयारी रह गई है बाकी उसको अच्छे से करें। तो चलिए एक एक प्रश्न का मैं आंसर करूंगा। यहाँ पर हम लोग एक से लेकर 150 प्रश्न तक पूरे प्रश्नों की सीरीज हल करने वाले हैं और उसके साथ साथ जो हमारा सेट है वो सेट बी है, किसी का भी हो प्रश्न आप मिला सकते हैं। सेट से तो 19-20 हो जाता है, लेकिन प्रश्न आपके वही रहेंगे। तो चलिए एक एक प्रश्न को हम लोग देखते हैं। पहले प्रश्न से मैं शुरुआत करूंगा। मस्तिष्क उद्दोलन विधि के प्रतिपादक कौन थे? तो इसका राइट आंसर है बी। आप लोग सिर्फ सिर्फ आंसर देखेंगे, इसमें बहुत ज़्यादा डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर दूसरा, प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण कौन से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर है टू, सी डी मॉर्गन और एच ए मुरे दोनों संबंधित थे इससे। जो तीसरा प्रश्न है ये थोड़ा डाउट में चल रहा है, लेकिन इसका आंसर बहुत ज़्यादा लोग प्रबोधन मान रहे हैं, बी आंसर मान रहे हैं, दो नंबर, इसको आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है चौथा नंबर, उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो इसको आप बिल्कुल याद रख सकते हैं, उद्दीपन अनुक्रिया, ये जो थॉर्नडाइक का दिया हुआ नियम है, इसका राइट आंसर है ये। निम्न में से कौन कारक को अधिगम कारक को प्रभावित करते हैं? तो ये सभी के सभी ऑप्शन फोर। नेक्स्ट देखेंगे बहुबुद्धि का सिद्धांत किसने दिया? तो गार्डनर आप जानते हैं, इन्होंने बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया था। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग प्रश्न नंबर सेवन, स्पीयरमैन ने दिया था बुद्धि का द्विकारक सिद्धांत। स्पीयरमैन ने बुद्धि का सिद्धांत एक कारक दिया, उसके बाद उसको संशोधित करके द्विकारक सिद्धांत दिया। ये बहुत सारे लोग थे, उन्होंने बुद्धि के अलग अलग सिद्धांत दिए, इसमें स्पीयरमैन का राइट आंसर ऑप्शन वन। नेक्स्ट देखें प्रोजेक्ट विधि, इसका जो राइट आंसर है किलपैट्रिक थे, ऑप्शन फर्स्ट इसका राइट आंसर है। पाठ्य योजना में छात्र के पूर्व अधिगम से संबंधित है, आप पढ़ाने से पहले बच्चों से प्रस्तावना करेंगे, उससे प्रश्न निकल के आएगा और उससे छात्रों के साथ आप पूर्व ज्ञान से जोड़ सकेंगे। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर दस, गलत वाक्य को चुनिए। उसमें ये वाक्य बताना है कि जो शिक्षा के क्षेत्र में गलत चीज़ की बात करता है, तो राइट आंसर फोर होगा। साफ छात्र सबसे अच्छा नियंत्रित वातावरण में सीखते हैं, तो एकदम गलत बात है, बाकी तीनों चीज़ें सही हैं। नियंत्रित में नहीं, ना कि खुले में पड़ता है वो। नेक्स्ट देखेंगे प्रश्न नंबर ग्यारह, किस संशोधन के द्वारा संविधान में शिक्षा के अधिकार पर बल दिया गया? तो छियासीवें संविधान संशोधन हमारा बी राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर दो। शिक्षण सबसे कम प्रभावशाली होगा जब छात्रों के बीच एक एकाधिकार की भावना होगी शिक्षक में, विद्यार्थी निष्क्रिय होंगे, केवल लिखने पर बल देंगे, ये सभी ऑप्शन फोर सही इसका राइट आंसर। भाषा रूपांतरण सिद्धांत, इसमें भाषा लिखा है और अंग्रेजी में ग्रामर लिखा है, थोड़ा मिसिंग हुई है, लेकिन चौमस्की हमारा राइट आंसर होगा, इस पर हम जाएंगे। B is the right answer, option number दो। शारीरिक गठन के संदर्भ में कौन सही नहीं है? तो सेल्डन ने ये तीन सिद्धांत दिए थे और उनमें से एंटागोनिस्टिक ये राइट आंसर है इसका, ऑप्शन नंबर बी। ये नहीं है सेल्डन के, बाकी तीनों के तीनों दिए गए रूप हैं हमारे शरीर गठन से संबंधित। अभिप्रेरणा का नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नवत में से अभिप्रेरणा के घटकों की पहचान करिए। तो अभिप्रेरणा हमारी सभी चीज़ों से मिलती है, आवश्यकता, अंतर्नोद और प्रोत्साहन से। नेक्स्ट देखेंगे हम मनोविश्लेषण। ये तो प्रश्न आपको बहुत जल्दी आना चाहिए। यदि मनोविश्लेषण की बात करें तो डायरेक्टली हम लोग आंसर लगाएंगे सिगमंड फ्रायड पर। नेक्स्ट देखेंगे प्रश्न नंबर अठारह, निम्नलिखित में से कौन स्किनर द्वारा प्रतिपादित अधिगम के सिद्धांत से संबंधित नहीं है? तो स्किनर द्वारा त्रुटियों से संबंधित नहीं दिया गया था। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर तीसरा, अठारह का हमारा तीसरा आंसर सही है। प्रश्न नंबर उन्नीस पर चलेंगे हम। विभिन्न योग्यताओं एवं रुचियों वाले विद्यार्थियों होती कौन सा मूल्यांकन अधिक उपयोगी रहता है? तो जो विद्यार्थी ज़्यादा तेज या अलग ज़्यादा रुचियों वाले होते हैं उनके लिए सतत और व्यापक मूल्यांकन बहुत अच्छा होता है। नेक्स्ट हम देखेंगे प्रश्न जो भी है हमारे बहुत अच्छे प्रश्न आए थे एग्जाम में और संयोग ऐसा रहा कि पेपर कैंसिल हो गया, लेकिन कोई बात नहीं, आप लोग प्रश्न के आंसर जरूर देख लीजिए और उसके बाद आने वाले फिर से एग्जाम की तैयारी में एकदम लग जाइए। नेक्स्ट देखेंगे हमारा जो ब्लूम से सिद्धांत संबंधित है। ब्लूम ने छह प्रकार के अनुदेशात्मक उद्देश्य दिए हैं संज्ञानात्मक पक्ष में, और कौन नहीं है इसका? तो चरित्र निर्माण, ज्ञान, अवबोध, विश्लेषण, संश्लेषण, प्रयोग, अनुप्रयोग, ये सभी हैं इसके, और आंसर इसका थर्ड सही है। निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण का स्तर नहीं है? शिक्षण का जो स्तर होता है प्रत्यावर्ती स्तर शिक्षण का स्तर नहीं है, फोर्थ इसका राइट आंसर होगा। विकास के मनोसामाजिक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो एरिक्सन इसका राइट आंसर है और बाईस का एक आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे निम्न में से कौन सा थर्नडाइक द्वारा दिया गया था? अधिगम का मुख्य नियम नहीं है, तो थर्नडाइक द्वारा तीन नियम जो दिए गए थे ये अधिगम के मुख्य नियम है और आवृत्ति का ये नियम है गौण नियम है, इसलिए इसका राइट आंसर फोर होगा। कोयलर और कोपका के अनुसार सीखना क्या होता है? सूझ द्वारा सीखना, ये गेस्टाल्टवादी विचारधारा है और अंतर्दृष्टि और सूझ द्वारा इसमें सीखा जाता है। थर्ड इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे ट्वेंटी फाइव, सामाजिक निर्माणवाद के जनक। सामाजिक जो अधिगम चीज़ें हैं, सामाजिक संज्ञान की चीज़ें हैं, वो ज़्यादातर वायगोत्स्की ने दी हैं, इसलिए हमारा राइट आंसर होगा ए वायगोत्स्की। निम्न में से कौन विकास की विशेषता नहीं है? कई चीज़ें किताबों में देखी मैंने, लेकिन इसका ज़्यादातर आंसर अनियंत्रित और स्वतंत्र है। इसका फोर्थ पर जाएंगे हम लोग और आयोग की जो आंसर की आएगी उससे मिला के देखेंगे। लगभग हम लोग यहाँ तक सही जा रहे हैं और एक आध प्रश्न का हो सकता है कि हमारे हिसाब से जो निर्णय लिया वो आयोग द्वारा चेंज किया जाए, लेकिन ये प्रयास किया गया कि ज़्यादा से ज़्यादा जो आंसर हैं सभी के सभी सही दिए जाएं अब तक। ट्वेंटी सेवन हेरेडिटरी जीनियस, ये बहुत अच्छा प्रश्न था, बुक्स से प्रश्न आया है और यूपी टेट में बुक्स से एक प्रश्न जरूर आता है। ये फ्रांसिस गाल्टन इसका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर एक। संज्ञानात्मक संप्रीति का न्यूनतम स्तर क्या होता है? तो न्यूनतम स्तर मतलब ज्ञान, बोध, प्रयोग, अनुप्रयोग, संश्लेषण और विश्लेषण, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन वन जाएगा। ज्ञान होता है न्यूनतम स्तर, उसके बाद बोध अवबोध होता है। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग सूक्ष्म शिक्षण, माइक्रो टीचिंग से प्रश्न आया, बहुत ज़बरदस्त प्रश्न है और माइक्रो टीचिंग की एक प्रक्रिया होती है, ये छः चरणों में छत्तीस मिनट में होती है और इसका जो फाइनल आंसर आता है पुनः प्रतिपुष्टि, मतलब री फीडबैक, फीडबैक मिलेगा लेकिन री मिलेगा, इसका आंसर दो पे जाएंगे हम। गिलफोर्ड के अनुसार अपसारी चिंतन में आवश्यक है विचार प्रवाह। विचार के तीन प्रकार का अपसारी चिंतन हो सकता है हमारा, ये इसमें से एक है विचार प्रवाह, इसका राइट आंसर आप मिला सकते हैं। आपके जो मनोविज्ञान का जो मैंने पाठ था बाल विकास और मनोविज्ञान का, उसको मैंने हल कराया शिक्षण विधि का, और तीस में से आप मिला मिलाएंगे कि आपके कितने सही हैं। नेक्स्ट हम लोग बढ़ेंगे हिंदी पर। जिस प्रकार से सेट बी में हमारा सेट है उसी हिसाब से कर रहा है, खेल रहा है, ये खेलना मतलब एक प्रकार की सकर्मक क्रिया है, इसलिए हमारा राइट आंसर होगा बी। चमचमात चंचल नयन बिन घूंघट पर झीन और मनहु सुर सरता विमल जल उद्दात युगमीन, मतलब इसमें मनहु जनहु जानू आ गया तो इसका मतलब यहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार हो गया, इसको आप याद रखेंगे, मनहु जनहु जानू उत्प्रेक्षा अलंकार। सूरज का सातवां घोड़ा बहुत प्रचलित कृति है, ये हमारे धर्मवीर भारती जी की, ऑप्शन नंबर फोर पर जाएंगे। चौंतीस का वा का उच्चारण स्थान क्या है? दंतोष्ठ, इसको आप देखेंगे वा का दंत उच्चारण स्थान दंतोष्ठ है। अग्नि का विशेषण क्या है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। अग्नि का विशेषण होता है आग्नेय, इसको आप याद रखेंगे ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट देखेंगे प्रश्न नंबर छत, सॉरी यहाँ पर लाइन से दिए गए हैं, छत्तीस पे देखेंगे हम लोग। तेजाब में कौन सी संज्ञा है? तो तेजाब एक द्रव्यवाचक पदार्थ है और द्रव्य की व्यवस्था में रहेगा, तो इसलिए इसका आंसर को द्रव्यवाचक संज्ञा। नाव में, नाव जल में तैरती, मतलब कर्ता ने कर्म को करण से संपदान अपादान संबंध अधिकरण, तो मैं पे पर, मतलब एक स्थिति है नाव पानी में तैर रही है, तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा? अधिकरण। अधिकरण मैं पे पर, मतलब फोर आंसर राइट आंसर होगा। महेंद्र का संधि विच्छेद हम देखेंगे महाधन इंद्र, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग शेर का सवा शेर। भाई शेर का सवा शेर होना मतलब एक से बढ़कर एक होना। शेर है कोई व्यक्ति, उससे बड़ा व्यक्ति खड़ा हो गया तो सवा शेर हो गया। खाने की इच्छा बुभुक्षा और जानने की इच्छा जिजीप्सा, पीने की इच्छा पिपीसा, ऐसे ही खाने की इच्छा बुभुक्षा। नेक्स्ट देखें किंडरगार्टन, ये हमारा मनोविज्ञान का प्रश्न है। किंडरगार्टन शिक्षण पद्धति ये हमारे फ्रोबेल से संबंधित है, इसका राइट आंसर फोर है। नेक्स्ट देखेंगे हम फोर टू पर, प्रवर का विलोम शब्द है अवर। उपचारात्मक शिक्षण में किस अध्यापन प्रक्रिया का प्रयोग किया जाता है? तो आप जानते हैं इसमें वैसे तो सामाजिक तौर पर डायरेक्टली कई ऑप्शन मिल रहे हैं, वैसे दो पे जा रहे हैं हम, और मेरा मानना है कि ये राइट आंसर हो सकता है व्यक्तिगत, वैसे बहुत सारे लोग भी मान रहे हैं और बुक्स में भी दिया गया है। सुखी पिया को जो मैं ना देखूं तो कैसे काटूं अंधी रतिया, ये जो कृति है वो हमारी जो पॉइंट दिए गए हैं लाइन है ये कि ये अमीर खुसरो की है, इसको आप रखेंगे याद, दो इसका ऑप्शन होगा।
जूठन, ये बहुत ज़्यादा प्रचलित है और ओम प्रकाश वाल्मीकि की एक कृति है। ओम प्रकाश वाल्मीकि जी की आत्मकथा है जूठन। सब्ज बाग दिखाने का मतलब है कि किसी को सब्ज बाग दिखाने का मतलब अच्छी बातें कहकर बहकाना। इसका राइट आंसर फोर होगा। जब कर्ता एक क्रिया समाप्त करके दूसरी करने लगे तो भाई एक कर्ता कर दिया, दूसरी करने लगा, मतलब जो कर दिया वो पूर्व हो गई। इसका राइट आंसर होगा पूर्वकालिक क्रिया, सी ऑप्शन। नेक्स्ट देखेंगे प्रश्न नंबर, यहाँ पर हमारा नेक्स्ट होगा फू, फूले का सकल मही हाई और जन वर्षा ऋतु प्रकट बढ़ाई। इसमें जनु जनु जानो मैंने आपको शुरुआत में बता दिए, प्रश्न तीनों एक साथ मिल रहे थे, उत्प्रेक्षा अलंकार होगा इसमें। ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर होगा। घर, पहाड़ और नदी किस प्रकार की संज्ञा है तो जानते हैं आप, एक घर, पहाड़ और नदी एक जाति विशेष की चीज़ बता रही हैं। नदी कोई भी हो सकती है, पहाड़ कोई भी, एक जाति विशेष की कर। उसने कुछ नहीं खाया में कुछ क्या है, अनिश्चयवाचक, मतलब फिक्स नहीं है कि क्या खाया क्या नहीं, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। निगमन प्रणाली का प्रयोग किस प्रकार के शिक्षण में होता है तो व्याकरण शिक्षण में इस प्रकार की पद्धति का प्रयोग किया जाता है। फर्स्ट हमारा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे आपका तत्सम क्या होगा। आपका सीधे सीधे हम लोग समझेंगे तो कुछ लोग डायरेक्ट मार देंगे निज, लेकिन निज नहीं, इसका होगा आत्मा। आपका निज नहीं होगा, इसका राइट आंसर होगा आत्मा। बौना का होता है बामन। आपने देखा होगा जो विष्णु भगवान एक बामन का अवतार रहते, अवतार लेते हैं, उसी बामन का बौना रूप धर लेते हैं, उसी को बामन बोलते हैं। राइट आंसर थ्री, बौना का तत्सम बामन होगा। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे धूमकेतु का पर्यायवाची क्या होगा। धूमकेतु का पर्यायवाची बहुत सारी बुक्सों में देखने के बाद मिला अग्नि ज़्यादा प्रेफर हो रहा है, तो इसका राइट आंसर हम फर्स्ट मानेंगे और हो सकता है आयोग इसको क्या मानता है आगे देखा जाएगा। ये हमारा गद्यांश है और इसका जो प्रश्न है ये डायरेक्टली बोल रहा है, आप स्टेटमेंट पढ़ सकते हैं गद्यांश का पूरा का पूरा, और विज्ञान पर फोकस कर रहा है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा दिखा भी देता हूँ कि इसमें मनुष्य के हाथों में आज विज्ञान मनुष्य के हाथों में अद्भुत और अतुल शक्ति दे रहा है। तो इसमें प्रश्न पूछा है कि कौन हाथों में दे रहा है मनुष्य के, तो विज्ञान। इसका right answer two, option number two. कफन, गोदान गबन, ये हमारे प्रेमचंद जी की महान कृतियों में से एक कफन है। सत्तावन नंबर प्रश्न पर हम लोग चलेंगे। उदित उदयगिरी मंच पर रघुबर बाल पतंग, बल लिखा है बाल। इसमें जो एग्जाम हुआ इसमें बहुत सारी त्रुटियां दी गई हैं हिंदी भाषा में बहुत ज़्यादा। विकसे संत सरोज सम हर्षे लोचन भ्रंग, ये किए, ये उनके गुरुजी थे, वहीं पर बैठे हुए थे। उन्होंने कहा कि उदित उदयगिरी मंच पर रामचंद्र जी जब सीता स्वयंवर में जाते हैं उस समय की स्थिति है। इसमें उनकी जो आंसर बताया गया है वो रूपक है, इसमें उपमा न करके रूपक है। आंसर इसका वन होगा। आज याद रखेंगे आप लोग। उसने उससे बैठा नहीं जाता, ये एक प्रकार से ये भाव है, बैठा नहीं जाता, नहीं लग गया इसलिए, यदि बैठा जाता तो अलग चीज़ है, नहीं बैठा जाता एक भाव है उससे। राइट आंसर वन होगा इसका। राम धीरे धीरे पढ़ता है, धीरे धीरे एक क्रिया है और क्रिया की विशेषता बता रहा है, इसलिए राइट आंसर क्रिया विशेषण होगा, ऑप्शन नंबर टू।
हिमालय से गंगा निकलती है में किस कारक का प्रयोग हुआ है? तो भाई हिमालय से गंगा निकल रही है और इसमें निकलने का मतलब है कि अलग हो रही है। जब हिमालय से गंगा निकल रही है तो अपादान मतलब अलग हो रही है, इसलिए राइट आंसर टू होगा सिक्सटी का। तो ये थे हमारे हिंदी के तीस प्रश्न, मैंने बाल विकास के तीस करा दिए। नेक्स्ट हम लोग बढ़ेंगे अब संस्कृत पर। संस्कृत का जो इसमें से जो भी प्रश्न हैं आप लोगों के किसी को डाउट हो सकता है, बहरहाल मैंने एक भी प्रश्न पर एनालिसिस किया है और उसके बाद प्रश्न तैयार किए हैं। कुट्टिम का अर्थ होता है कूटना, लेकिन कोई महान महल बनते हैं उन सब बनते हैं तो भवन के नीचे की भूमि को कूटना जाता है, इसलिए इसका राइट आंसर होगा भवन की भूमि। पचपन और बचपन, ये प्रश्न ये पचपन है, पंच पंचाशत, पंचाशत का मतलब पचास और पंच आगे लग गया। संस्कृत में जो संख्या आगे होती है वो पीछे जुड़ती है, पचास और पाँच पचपन, इसका राइट आंसर थ्री होगा। महाकवि कालिदास की उरुभगंगम, उरुभगम, ये अरुभुगम, उरुभुगम कुछ भी कह दें आप तो वो रचना उनकी नहीं है, और बाकी ये तीनों की तीनों उनकी रचनाएं हैं। विक्रमोर्वशीय, अभिज्ञान शकुंतला और मालविकाग्नि मित्रम। श्री का प्रथम विभक्ति में एक वचन जो रूप होगा वो होगा श्रियाह, ऑप्शन नंबर वन। अहम शिशु शिशुम पश्यामि मतलब कर्मवाच्य में परिवर्तित करना है तो अहम का माया हो जाएगा, शिशु का शिशुआ हो जाएगा और दृश्यति दृश्यते, राइट आंसर वन। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग प्रश्न नंबर सिक्सटी सिक्स। प्रश्न सभी के सभी बहुत अच्छे थे। पाणि मुखम प्रक्षालति, पानी जो मुख से निकलता है मतलब प्रक्षालति का मतलब क्या होगा, मुंह से हम लोग कुछ पानी पी रहे हैं और वो पानी गिर रहा है, तो उसका राइट आंसर क्या होगा, करण कारक। इसमें आप देखेंगे मुंह से गिर रहा, कर्ता ने कर्म को करण से मुंह से गिर रहा है, इसलिए इसका राइट आंसर करण कारक फोर ऑप्शन होगा। अनुस्वर का जो भी ऑप्शन हो उच्चारण स्थान वो नासिक होगा फाइनली, क्योंकि नासिका, नासिक जो नाक से होते हैं वो अनुस्वर निकाले जाते हैं, इसको आप याद रखेंगे। सरंगिन प्लस जया का संधिकृत क्या होगा, ऑप्शन नंबर वन पर जाएंगे हम लोग, राइट आंसर वन होगा। उपकृष्णम, उपकृष्णम में आप देखेंगे कुछ लोग कृष्णम में कर्मधारय पे चले जाएंगे, लेकिन इसका राइट आंसर होगा अव्ययी भाव। उप मतलब समीप होता किसी के, उपकृष्णम अव्ययी भाव समास होगा इसका। और ये हमारे उपसर्ग है निह दिस दुर, तो रा पे जो रा की लकाल है, इसलिए ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा, और इनमें से किसी में उड़ंत नहीं लगा है। ये ऑप्शन नंबर तीसरा दुर निम्न में से कौन सा उपसर्ग है, दुर हमारा तीसरा ऑप्शन एकदम सही आंसर है। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग, इसमें एक चीज़ छिप गई है, मैं आपको प्रश्न पढ़ के बता देता हूँ। इसमें थोड़ा सा एक चीज़ छिप छिप क्या गई, इसमें थोड़ा परेशानी हो गई कि हम लोग उसमें क्रॉप करते वक्त इसमें कुछ मिसिंग कर दी। तो इसमें एक प्रश्न आया है कि अव्यय शब्द नहीं है, ये अव्यय शब्द नहीं है मतलब अव्यय मतलब जो नष्ट ना हो, और पुरा सायम, और इसमें एक ऑप्शन था कदा। तो इसका राइट आंसर हमने देखा है, इसका आंसर है नरप, फोर इसका राइट आंसर होगा। इसमें थोड़ा मिसिंग हो गई है, माफ करिएगा। शतक शतक त्रय, तीन प्रकार के शतक लिखे हैं, भरथरी इसका राइट आंसर होगा थ्री। भरथरी ने तीन प्रकार के शतक लिखे हैं, उसमें से शतक त्रय एक, एक रचना है। तेरह को हम लोग क्या बोलते हैं, त्रयोदश। तेरह को बोलते हैं त्रयो और दस, ये तृतीया की तीसरी विभक्ति के रूप में आया है, और दस का मतलब दस होता है। चौहत्तर का हम लोग स्टेटमेंट पढ़ेंगे। ये महाराजा दिलीप की और गुरु वशिष्ठ से एक बा, बात चल रही है, उसमें एक बात बात आया है कि किसकी सेवा की बात कर रहे हैं। इसमें डायरेक्टली आंसर आप नंदी गाय की बात कर रहा है, आप पढ़ सकते हैं इसको गद्यांश को। और फाइनली एक अगला प्रश्न है इसी का, राजा गाया प्रतिदिन को तनाया, तो गाय को प्रत्येक दिन वो वन में घुमाने के लिए ले जाते थे। इसका राइट आंसर टू होगा। नेक्स्ट देखेंगे प्रश्न नंबर सेवेंटी सिक्स, इसमें दिवस की सप्तमी विभक्ति बहुवचन पूछा गया है और इसका जो राइट आंसर होगा दिवसेशु फोर्थ ऑप्शन, राइट आंसर हमारा फोर्थ होगा। नदी शब्द के प्रथम विभक्ति एक वचन का रूप निम्न में से क्या है? नदी, नदी का जो प्रथम विभक्ति वचन है वो वो नदी है पहला, इसलिए इसका राइट आंसर क्या होगा? नदी। पहला नदी होगा, नदी नद्दौ नद्दाह नदम नदी नदी, तो इसका राइट आंसर होगा टू नदी। पितृ का पर्यायवाची है, इसमें पितृ का आप लोग कंफ्यूज हो गए, जन्मद पितरब जनका और तात। तात माने पिता होता है, जनक माने पिता होता है, जन्मद माने जन्म देने वाला वो भी पिता है, लेकिन पितरब माने होता है चाचा से जुड़ा है, इसलिए राइट आंसर इसका ये होगा टू ऑप्शन। कोयल को क्या बोलते हैं हम लोग? कोयल को पिका बोलते हैं। काका काका पिका पिका, एक आपने रचना पढ़ी होगी, उसमें पिका माने होता है कोयल। अंगुली का वाचक संस्कृत शब्द, अंगुली क्या होती है? हाथ की एक शाखा है, हाथ है जो हमारा हाथ से जुड़ी होती है शाखा के रूप में, इसलिए कर माने होता है हाथ और शाखा माने जुड़ी हुई इनके साथ, इसलिए कर को, कर शाखा को मतलब हम लोग अंगुलियों से संस्कृत में बोलते हैं। तो इसका अस्सी का राइट आंसर वन होगा। नेक्स्ट देखेंगे व्याकरण शिक्षा में निम्न में से किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो व्याकरण जो शिक्षण होती है पाठशाला विधि, इसको आप याद रखेंगे। इक्यासी नंबर इसका राइट आंसर है वन। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग एट्टी टू में प्रश्न, कौन सा वाणी का रूप नहीं है? वाणी का परा, पश्यंती, बैखरी और उत्तमा। ये उत्तमा राइट आंसर होगा, इस पर ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे, संस्कृत है, इसकी बहुत ज़्यादा हमको भी जानकारी नहीं है, लेकिन मेरी समझ से है कि इसका राइट आंसर होगा उत्तमा। व्याकरण शिक्षण की मुख्य विधि क्या है? आगम और निगमन, ये व्याकरण शिक्षण की दोनों विधियां हो सकती हैं, ये महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं व्याकरण में। तो इसका राइट आंसर वैसे हम लोग जाएंगे तीन पर, दोनों विधियों से व्याकरण को पढ़ा जा सकता है।
नेक्स्ट देखेंगे कक्षा में बच्चों को उनकी अवधारणाओं के बदलने में आप किस प्रकार से, तो भाई अवधारणा बदलना है तो उसके बारे में बच्चों को पहले अवधारणा के बारे में समझ को व्यक्त करने का अवसर देंगे, तब तो वो अपनी भाव रखेंगे और उसके बाद उसको आप समझ पाएंगे, सहायता करेंगे तभी जब समझेंगे, इसलिए राइट आंसर फोर होगा इसका। मातृभाषा का स्वाभाविक जो क्रम है उसको आप लोग देखेंगे। सबसे पहले सुनना सीखेंगे आप, फिर बोलना, फिर पढ़ना और फाइनली लिखना। इसका राइट आंसर होगा थ्री, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। जिन लोगों ने तीन ऑप्शन लगाए एकदम उनका सही है। देवता, देवता जैसे हम लोग माने कि ये पुल्लिंग है, लेकिन देवता को संस्कृत के रूप में देखा जाए तो ये देवलिंग होता है, लेकिन देवता बड़ा आ लग गया तो स्त्रीलिंग होगा। राइट आंसर होगा वन, छियासी का। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग इसी के सतासीवा प्रश्न, तिरपन को संस्कृत में क्या कहते हैं? तो तिरपन का जो प्रश्न आया है वो थोड़ा दो प्रकार से दे दिया, कंफ्यूज कर दिया है। दो ऑप्शन इसके मैच कर रहे हैं, त्रिपंचाशत और त्रयपंचाशत, ये दोनों में से आपने वन या थ्री जो फोर लगाया होगा, दोनों आंसर आपके लगता हो सकता है सही माने जाएं आगे आंसर की में, तो आप में इसमें चिंतित मत होइए। आपको आंसर की तो वैसे ही आना नहीं है, आपको पेपर कैंसिल है, लेकिन फिर भी जानकारी के लिए दोनों आपके ऑप्शन वन और फोर एकदम सही है। पाठ्यपुस्तक प्रायः अप्रौढ़ छात्र के लिए लिखी जाती है, ये डायरेक्ट डायरेक्ट एक स्टेटमेंट है और क्रॉन क्रॉनबैक नाम के एक व्यक्ति थे, उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया कि अप्रौढ़ छात्रों के लिए लिखी जाती है पुस्तकें। प्रौढ़ का मतलब होता है कि जो एजेड हो गए ज़्यादा, और अप्रौढ़ का मतलब जो जवान है, जवान छात्रों के लिए यही किताबें लिखी जाती हैं, उन्हीं से वो लोग पढ़ते हैं। क्रॉनबैक ने सीधा स्टेटमेंट दिया था। दंडान्वय प्रणाली किस शिक्षण के लिए? तो ये दंडान्वय जो प्रणाली है वो हमारी काव्य शिक्षण के लिए जानी जाती है, इसको आप याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर वन इस इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखेंगे इसका फाइनली और संस्कृत का लास्ट में प्रश्न है, मौखिक भाषा शिक्षण की प्रत्यक्ष विधि है। तो मौखिक भाषा शिक्षण की प्रत्यक्ष विधि यदि देखा जाए तो भाषण होता है, सीधे आप बोलिए, भाषण दीजिए, उससे लोग सीखेंगे और समझेंगे। तो ये था हमारे तीन सब्जेक्टों की। और फाइनली अब आगे हम लोग बढ़ रहे हैं अपने सेट के हिसाब से मैथमेटिक्स की ओर। तो इसका प्रश्न के हिसाब से हम लोग देखते चलेंगे। इसमें से जो पहला प्रश्न 91 है हमारा, इसका राइट आंसर क्या होगा? तीन अनुपात पाँच अनुपात चार है, तो हानि की बात करना क्रय और विक्रय के बीच, तो इसका राइट आंसर होगा बीस, ऑप्शन नंबर वन। नेक्स्ट देखेंगे किसी घन का विकर्ण आठ रूट थ्री सेंटीमीटर है तो उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल, इसमें ए रूट थ्री जो भुजा के रूप में ए मतलब आठ आ जाएगा और सिक्स ए स्क्वायर इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है। तो ऐसे हम लोग क्रॉस करके गुणा निकाल लेंगे और इसका आंसर आ जाएगा सिक्स थ्री एट फोर, तीन सौ चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर। इसका जो प्रश्न का आंसर बनेगा वो बनेगा हमारा छः। इसको हम लोग हल करेंगे तो पाएंगे इसमें ये क्षेत्रफल दिया है तीन सौ साठ बटे बारह, थोड़ा प्रोसेस है, इसका राइट आंसर आप सीधे जान लीजिए, किसी दिन क्लास में पूरा मैं आपको हल करके दिखाऊंगा। चौरानवे, यदि किसी वर्ग के विकर्ण को दोगुना कर दिया जाए तो क्षेत्रफल कितना होगा? भाई वर्ग है, आप सीधे देख सकते हैं ये एक वर्ग है, सॉरी ये चित्र में तो थोड़ा डिसमिस हो गया, एक वर्ग था छोटा सा, ऐसे ही इसको बड़ा कर दिया तो दोगुना कर दिया। जब उसको दोगुना करने से उसका क्या हो जाएगा, मैं फिर से बना देता हूँ, ये वर्ग है और इसके विकर्ण को दोगुना कर दिया। जब विकर्ण को दोगुना कर दिया इसी से और इतना आगे लगा दिए तो इसका जो क्षेत्रफल है वो चार गुना हो जाएगा, थ्री इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग 95, मैंने एक घड़ी पचहत्तर रुपये में बेचता है और जिससे उस घड़ी की लागत कीमत के बराबर लाभ कमाता है। भाई जितनी उसकी लागत कीमत थी उतने ही उसने लाभ कमा लिया, मतलब पचास रुपये की थी यदि तो उसने पचास परसेंट लाभ कमाया तो उसमें डायरेक्ट आंसर हम लोग यदि एक मोटे अंदाज से देखें तो इसका राइट आंसर होगा फोर, पचास रुपये। पचास की थी, पचास परसेंट लाभ मतलब पच्चीस रुपये, पचहत्तर रुपये इसका मूल्य हो गया। दो वृत्तों के बीच की त्रिज्याओं के योग कम है तो दोनों वृत्त एक दूसरे को क्या करेंगे, प्रतिच्छेद करेंगे। कैसे, जैसे एक वृत्त ये है, दूसरा वृत्त इसी के अंदर बना है और इसकी जो त्रिज्या है एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर रही है, स्पर्श नहीं, अंत और बाह्य स्पर्श नहीं, ये प्रतिच्छेदित कर रही हैं। अंक विन्यास के आधार पर इसको विलुप्त संख्या बताना है। इसमें बहुत सरल था, वन टू, इसमें आगे थ्री आएगा, आगे फोर है, पाँच दस पंद्रह और बीस, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, तीन, फोर का ऑप्शन। ए और बी घन पूर्णांक को छः से विभाजित करने पर इसमें प्रश्न को हल करेंगे हम लोग पाएंगे तो इसका डायरेक्ट आंसर हो जाएगा फाइव। नेक्स्ट देखेंगे नाइन्टी नाइन, यदि किसी वर्ग की भुजा में दस परसेंट की वृद्धि कर दी जाए तो ये ए स्क्वायर या एक्स स्क्वायर बटे हंड्रेड वाले सूत्र से आया करता है और इसका डायरेक्ट आंसर हम लोग देखेंगे तो इक्कीस परसेंट हो जाता है। दस परसेंट की वृद्धि इक्कीस परसेंट, बीस परसेंट की वृद्धि तो आगे बढ़ेगा, इससे एक्सटेंड होता रहता है। ये x plus y plus x into y बटे हंड्रेड का सूत्र लगाने के बाद इसका आंसर ट्वेंटी वन परसेंट आता है। नेक्स्ट देखेंगे मोहन की पाँच वर्ष पूर्व उम्र तथा नौ वर्ष बाद उम्र का जो गुणनफल है वो आयु की वर्तमान आयु के हिसाब से बताना है, पंद्रह है और वर्तमान आयु कितनी है, तो इसका राइट आंसर हमने हल किया तो पाया छः। इसका हम लोग एक दिन पूरी क्लास में मैथ के पूरे प्रश्न हल करेंगे, अभी सिर्फ हम लोग ऑप्शन जान लेते हैं राइट आंसर क्या है। इसमें देखा है zero point zero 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 three two की पावर जीरो पॉइंट सिक्स, इसको हम लोग थोड़ा सा समझेंगे। इसमें पॉइंट सिक्स को क्या किया है, इसकी दशमलव हटा के इसको दस से भाग दे दिया, दो बटे पाँच कर दिया इसको। इसका दो बटे पाँच करने के बाद इसमें बत्तीस में पाँच बार दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस, मतलब दो आया और दो की पावर तीन बार कर दिया, मतलब तीन बार करने से सीधा आंसर हो गया B, zero point zero zero eight, B is the right answer. इसका नेक्स्ट देखेंगे प्रश्न नंबर हमारा एक सौ दो, इसका जो राइट आंसर होगा एक सौ दो का हमारा, वो एक सौ दो का राइट आंसर हम लोग देखेंगे, उसका सीधा आंसर हमारा आ रहा है सात। नेक्स्ट थ्री। एक सौ दो का option number three is the right answer, seven इसका संभव मान होगा। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग एक सौ तीन, परिमेय संख्या से बड़ी संख्या। देखिए इसमें तीन माइनस तीन बटे आठ बटे माइनस आठ, माइनस से माइनस कट गया, ये पॉजिटिव में चला गया और बाकी सब नेगेटिव में है, इसलिए राइट आंसर इसका टू होगा। दो संख्याओं के लासा और मासा का गुणनफल छत्तीस और उनके बीच का अंतर दस है। सीधा अंदाजा आप लगा लीजिए, छत्तीस कर लीजिए गुणनफल और अंतर दस का कर लीजिए, जिसका आ जाए वो अपने आप राइट आंसर भी हो सकता है सीधे। वैसे प्रश्न हल भी किया जा सकता है, द्विघात व्यंजक बनेगा इसका। ये जो प्रश्न था बहुत सरल था, इसमें एक ही चीज़ थी, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना था आपको कि चार की पावर सिक्स वन आपको ऑप्शन कॉमन लेके बाकी को सब जोड़ते जाना था और बाकी जोड़ने के बाद किस संख्या से विभाज्य होगा तो भाग दे रहे थे, इनमें से ऑप्शन के हिसाब से आप मिलाते तो इसका राइट आंसर ग्यारह हो रहा था। नेक्स्ट देखेंगे एक सौ छठवां प्रश्न, तीन सत्तावन पी एम से पाँच घंटे अट्ठावन मिनट पहले का समय क्या था। पी एम से हम लोग जैसे दोपहर के तीन बज के सत्तावन मिनट थे और उससे पाँच घंटा अट्ठावन मिनट लगभग छः घंटे के ऊपर जाएंगे तो हमारा जो बारह बजे से पहले का समय ए एम रहेगा दोपहर में, तो उसी को हम लोगों को देखना है। इसमें ऑप्शन दिए गए हैं, थोड़ा कंफ्यूज करेंगे हम लोग। ऑप्शन नंबर जाएंगे बी पर, टू नंबर ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, नौ बज के उनसठ मिनट ए एम। ऑप्शन हम लोग छः तक, एक सौ छः तक पढ़ चुके, सातवां देखना है एक सौ सातवां, तो इसका राइट आंसर इसमें दिया गया है कि भोजन का कुल खर्च और ईंधन के खर्च को मिला के मतलब अठारह सॉरी अड़तालीस और दस अट्ठावन परसेंट निकालना है और इसका राइट आंसर आ रहा है हमारा बीस हज़ार तीन सौ रुपये। B is the right answer, option number two इसका राइट आंसर होगा। एक सौ आठ का राइट आंसर होगा हमारा एक सौ आठ का शनिवार का दिन होगा। इसका सप्ताह का तीन वर्ष पश्चात कौन सा दिन होगा, शनिवार का दिन, इसको आप याद रखेंगे, इसका राइट आंसर थ्री होगा। नेक्स्ट न्यून कोण मैं बात कर रहा, न्यून कोण लगभग हमारा 90 डिग्री से थोड़ा करीब होता है और न्यून कोण के पूरक और संपूरक कोणों का अंतर कहा गया है, तो पूरक का मतलब नब्बे और संपूरक का मतलब एक सौ अस्सी। न्यूनतम यदि घटाया जाएगा तो नब्बे अंश इसका आंसर ऑप्शन नंबर टू। इसका जो मूलधन के हिसाब से देखा जाए तो पाँच बटे छः लिखा है, इसी में डायरेक्ट निकल के आ जा रहा है पाँच वर्ष। इसका आंसर हल करने पर आया है पाँच वर्ष, ऑप्शन नंबर वन। नेक्स्ट देखेंगे दस रुपये दर्ज दस रुपये दर्जन की दर से केले का बारह रुपये के दस केले की दर से बेचने का लाभ। भाई साहब व्यक्ति बहुत तगड़ा आदमी है, आप अंदाज लगा लीजिए कि वन पॉइंट टू का एक दे रहा है और बारह देगा तो बारह चवालीस चौदह दशमलव चार, मतलब दस रुपये का लिया था और चार रुपये चवा चार रुपये चालीस पैसे कमा लिए, मतलब चवालीस परसेंट कमा लिए। सीधा आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर वन। संख्या तीस, किसी संख्या का तीस परसेंट उस संख्या के तीन चौथाई से तिरसठ कम है, इसका right answer option number B चालीस होगा। आप इसको हल भी कर सकते हैं। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग एक सौ सत्रहवां प्रश्न, इसका जो ऑप्शन है उसको देखेंगे हम लोग, राइट आंसर उसका क्या होगा एक सौ सत्रह का, और बहुत अच्छा प्रश्न है एक सौ सत्रह वाला। सॉरी इसमें हम लोग शायद एक सौ सोलहवां प्रश्न कंफ्यूज कर गए, देखते हैं थोड़ा सा।
कोई बात नहीं, एक मिस हो गया है इसका पेज, कोई बात नहीं, हम लोग और बाकी बचे हुए प्रश्न हल कर लेंगे। छः हज़ार छः सौ रुपये साधारण ब्याज की दर से चार चार वर्ष में सात सौ बीस रुपये हो जाता है। यदि ब्याज की दर दो परसेंट बढ़ा दी जाए तो धन कितना होगा? इसमें जो आंसर आ रहा है हमारा, वो सीधा सीधा हमारा जो आंसर आ रहा है वो आ रहा है सात सौ अड़सठ रुपये, ऑप्शन नंबर वन। इसमें एक प्रश्न आया, ये बहुत अच्छा प्रश्न है, निम्नलिखित कौन सा सही नहीं है। ये दो पूर्णांक का योग करें तो एक पूर्णांक होगा, एकदम बनी सी बात है। दो परिमेय संख्या का परिमेय रहेगी, अपरिमेय संख्या में अपरिमेय जोड़ने से बना, ये कोई फिक्स नहीं है कि अपरिमेय ही आएगा, इसलिए इसका आंसर नहीं है, मतलब ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर। कोई संख्या अपने साठ बीस परसेंट से सात अधिक है, इसका क्या होगा? इसका हम लोग देखेंगे पचहत्तर, ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर होगा। और लास्ट प्रश्न होगा हमारा मैथ का, तीन सौ तीन हज़ार सत्तर के सर्वाधिक निकट सत्रह से पूरी तरह विभाजित होने वाली प्राकृतिक संख्या। तो तीन सौ सत्तर के सर्वाधिक निकट और सत्रह से विभाजित होने का मतलब तीन हज़ार सतहत्तर इसका राइट आंसर होगा। आप देखेंगे हल करके और इसका राइट आंसर एकदम आपको मिल जाएगा। यहाँ प्रश्न में हम लोग यहाँ पे हल भी किया है, देखो सत्रह आ रहा है, दस सात बढ़ा देंगे, तीन तीन हज़ार सत्तर लिखा है उसमें सात बढ़ा देंगे तो इसका राइट आंसर एकदम सही आ जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे इन्वायरमेंट, बहुत अच्छे प्रश्न थे इन्वायरमेंट से, और इन्वायरमेंट का प्रश्न अपने आप में वैसे भी महत्वपूर्ण होता है क्योंकि इसकी कोई लिमिट नहीं, बहुत सारा हमारे सिलेबस में है। एक सौ इक्कीसवां प्रश्न हम लोग हल करने वाले हैं। इसका राइट आंसर खाने योग्य कौन सा कवक होता है? तो एगेरिकस, जिसको हम लोग कुकुरमुत्ता बोलते हैं, एगेरिकस होता है, इसको मशरूम बोलते हैं हम लोग शुद्ध हिंदी में, मशरूम को खाया जाता है, इसको एगेरिकस बोला जाता है। Right answer option number one. Mangrove जो पौधे पाए जाते हैं वो सुंदरबन में पाए जाते हैं, इसलिए उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री। आवृत बीजी पौधों में निर्मित कौन सी संरचना त्रिगुणित होती है? तो भ्रूण प्रोस, इसका ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर होगा। एक सौ चौबीस किस कुल में भित्तिलग्न और बीजांड से पाया जाता है? तो ब्रेसिकेसी, ब्रेसिकेसी एक कुल होता है जिसमें भित्तिलग्न बीजांड बीजांड न्यास पाया जाता है। अनॉक्सी श्वसन की बात, ऑक्सी श्वसन और अनॉक्सी श्वसन, अनॉक्सी मतलब बिना ऑक्सीजन की उपस्थिति के, और इसका राइट आंसर होगा एथिल अल्कोहल। किंडवन की स्थिति में ऐसी चीज़ें बनती हैं। उन्नीस सौ छह में एक महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी और स्थापना करने वाले व्यक्ति D K Karve, option number three. Puri की जगन्नाथ यात्रा कहाँ से संबंधित है? यात्रा किस भगवान से? तो भगवान जगन्नाथ से इसकी यात्रा संबंधित। Right answer option number four. Next देखिए, नासिक में कुंभ मेला किस नदी पर? कुंभ मेला हमारे भारत के चार स्थानों पर लगता है, प्रयागराज संगम, उज्जैन, हमारा हरिद्वार, उज्जैन, हमारा नासिक और प्रयागराज, चार स्थानों पर लगता है। उज्जैन तो आप जानते हैं क्षिप्रा नदी के किनारे, हरिद्वार गंगा के किनारे, प्रयागराज संगम गंगा और यमुना के संगम पर आद्य सरस्वती के साथ, और फाइनली जो नासिक है वो गोदावरी नदी के किनारे, ऑप्शन नंबर थ्री। संध्या क्या है? एक प्रकार का ये अखबार था, ये स्वतंत्रता संग्राम के समय अखबार चलता था। उन्नीस एक सौ तीसवां प्रश्न, हम लोग धीरे धीरे लास्ट की ओर बढ़ रहे हैं। बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न थे। विधान परिषद से प्रश्न आया है, सदस्य संख्या फाइनली सौ होती है। लोकसभा में अस्सी सीटें, राज्यसभा में इकतीस सीटें, विधान परिषद में सौ सीटें और विधान जो सभा है उसमें चार सौ तीन सीटें उत्तर प्रदेश में। इसको चारों स्टेटमेंट आप याद रखेंगे। ध्वज संहिता ये प्रश्न बहुत आता है क्योंकि ये दो ध्वज फहराने की जो स्वतंत्रता मिली दो हज़ार दो से मिली, बॉबी जिंदल बनाम भारत राज केस से छब्बीस जनवरी दो हज़ार बीस से दो से सॉरी बीस नहीं, ध्वज संहिता प्रारंभ हुई, तभी से हम लोग सार्वजनिक रूप से अपना ध्वज फहरा सकते हैं। ये जनगणमन हमारा राष्ट्रीय गान का हिंदी संस्करण को संविधान सभा ने कब अपनाया? तो चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। A is the right answer. सत्रहवीं लोकसभा का राइट आंसर ऑप्शन नंबर दो ओम बिरला है। गूगल पे आप लोग देख रहे हैं, कई लोग कंफ्यूज भी हो रहे हैं, सोलहवीं लोकसभा के नाम से आ रहा है, लेकिन सत्रहवीं लोकसभा वर्तमान में चल रही है, इसके अध्यक्ष ओम बिरला है। और सोलहवीं की थी सुमित्रा महाजन और पंद्रहवां की थी हमारी मीरा कुमार। नेक्स्ट देखेंगे प्रश्न नंबर थर्टी फोर, अंतर्राज्यीय परिषद, इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? तो भारत के वर्तमान के जो प्रधानमंत्री होते हैं वो अंतर्राज्यीय परिषद के अध्यक्ष हैं। जैसे कि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस समय अंतर्राज्यीय परिषद के अध्यक्ष हैं। प्रश्न नंबर थर्टी वन थर्टी फाइव बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये भारत के अटॉर्नी जनरल, भारत का महान्यायवादी जिसको बोला जाता है, भारत का न्यायवादी जो व्यक्ति होता है वो किसी भी भारत के न्याय राज्य क्षेत्र में सुनवाई का अधिकार रखता जा सकता है और वहाँ पर सरकार का पक्ष रख सकता है। वह जिला जहाँ गंगा नदी उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है, पश्चिम का एक हमारा जिला है बिजनौर, जहाँ से गंगा नदी उत्तर प्रदेश में मैदानी भागों में आती है। कौन सी नदी यमुना की सहायक नदी नहीं है? तो यमुना की ये चार सहायक नदियाँ दी गई चार ऑप्शन में और तीन के तीन हमारी ये सहायक हैं। गंडक नदी ये हमारी यमुना की सहायक नहीं। Option number one is the right answer. Bharat की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो के टू। वर्तमान में भारत की सबसे ऊंची चोटी के टू है। विवादित रूप से कहा जाए तो ये जुड़ जाता भारत से और भी आगे है, लेकिन माउंट एवरेस्ट दुनिया की सबसे बड़ी चोटी है और भारत की सबसे बड़ी चोटी चोटी के टू काराकोरम जिसको बोला जाता है, काराकोरम श्रेणी में है और गॉडविन ऑस्टिन इसका सत्य नाम है। वह पठार जो ऑस्ट्रेलिया में स्थित है, किम्बरले का पठार हमारा ऑस्ट्रेलिया में स्थित है और ऑस्ट्रेलिया में किम्बरले की खाने भी हैं। उत्तर प्रदेश का वह जिला बुंदेलखंड का भाग नहीं है, पठार का भाग, तो बुंदेलखंड में सात जिले आते हैं और इन सात जिलों में से तीन जिले यहाँ पर दिए गए हैं। मिर्जापुर बुंदेलखंड पठार में नहीं आता। थ्री इसका राइट आंसर होगा एक सौ चालीस का। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान हमारा उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में है। ऑप्शन नंबर तीन is the right answer. Mettur बांध हमारा कावेरी नदी पे बनाया गया है।
नेक्स्ट देखें, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज कहाँ पर है? तो ये हमारे ऑस्ट्रेलिया देश में ग्रेट डिवाइडिंग रेंज स्थित है। दक्षिण पूर्वी यूरोप के शीतोष्ण घास के मैदान को स्टेपीज कहा जाता है। और नेक्स्ट देखेंगे हम लोग, इसका जो राइट आंसर है, हमारा जो महत्वपूर्ण प्रश्न है यही एग्जाम में आया, इसका माउंट एकांकोगुआ, इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीन पर जाएंगे हम लोग। माउंट एकांकागुआ ऑप्शन नंबर तीन। कौन किसमें क्लोरोफिल पाया जाता है? देखिए निम्स किसमें क्लोरोफिल पाया जाता है, प्रश्न बहुत बढ़िया। हाइड्रा या युगलिना, इसमें कंफ्यूजन है, जेलीफिश और साइकन तो जैसे ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हमने सोर्सों से देखा है तो उसका राइट आंसर है युगलिना, सेकंड नंबर एक सौ छियालीस का राइट आंसर। उत्तर प्रदेश का राष्ट्रीय पक्षी, देखिए प्रश्न बनाने वाले उत्तर प्रदेश का राष्ट्रीय पक्षी, तो ये राजकीय पक्षी होगा ना कि राष्ट्रीय पक्षी। यही प्रश्न बनाने वाले गलती कर जाते हैं और लोगों को कामयाबी भी भोगनी पड़ती है। इसका राइट आंसर है सारा से उसमें स्लैश लगा देना चाहिए क्रेन, इसका राइट आंसर टू है। नेक्स्ट देखेंगे एक सौ अड़तालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन रक्त में कैल्शियम के स्तर को नियंत्रित करता है? तो pro parathormone, parathormone option number three, ये हमारा कैल्शियम के रक्त में जो हमारा स्तर है उसको मैनेज करता है। फाइनली फोर वन फोर नाइन पे हम पहुंचेंगे और हमारा सेकंड लास्ट प्रश्न है, ओजोन परत की मोटाई मापी जाती है डॉप्सन में, ऑप्शन नंबर थ्री डॉप्सन ओजोन परत की मोटाई नापने की इकाई है। नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले जीवाणु जड़ों में उपस्थित होते हैं किसकी? दलहन, जो भी दलहनी फसलें हैं, चाहे हमारे चना हो, मटर हो, इन सभी में मसूर हो, इन सभी में दलहनी चीज़ें जो भी हैं उनमें जीवाणु राइजोबियम बैक्टीरियम पाए जाते हैं, लेगुमिनेसी ये कुल के होते हैं और इससे नाइट्रोजन का स्थिरीकरण होता है। फाइनली ये थी हमारी एक सौ पचास प्रश्नों की सीरीज, जिसमें आपने सभी के सभी एक से पचास तक प्रश्न देखे। इसमें सिर्फ अंग्रेजी का बचा हुआ है, तो मैं कल आप लोगों को अंग्रेजी के भी आंसर की पूरी दे दूंगा। और फाइनली हम लोगों के आंसर की ऑफिशियल आना भी नहीं है, हम लोग इसी हिसाब से मिलाएंगे, लेकिन जानकारी के लिए ताकि प्रश्न कोई कन्फ्यूजन में ना रहे, आगे आने वाले किसी भी एग्जाम में इस प्रकार का प्रश्न आए तो हम करना ना भूलें हल। तो ये थी पूरे हमारे प्रश्न की एक से पचास, एक सौ, प्रश्न नंबर एक से एक सौ पचास तक की सीरीज, जिसको आप सेट बी जिसका भी हो वो लोग मिला लें और बाकी जो प्रश्न है वो आप मिला सकते हैं। तो हम लोगों का यही प्रयास है कि आप लोग एग्ज़ाम के बाद बिल्कुल निराश ना हों। एग्ज़ाम होते रहते हैं और एग्ज़ाम के बाद जो भी आगे आने वाली तिथियाँ उसमें बहुत जल्दी अनाउंसमेंट होना, डेट कब होगी उसकी भी हम लोग आपको डिटेल में एनालिसिस करके जानकारी देंगे। और हम लोग प्रयास कर रहे हैं कि आप लोगों की क्लास फिर से एक बार चलाई जाए, एकदम फ्री क्लास, पूरे टेस्ट के साथ, पूरी तैयारी के साथ। जुड़े रहिए हमारे साथ। मैं हूं Rajan Mahajan और आप देख रहे हैं सुपर मास्टर। अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, आपको इससे ज़रूर कोई ना कोई फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि मैं सिर्फ और सिर्फ फैक्ट की बात करता हूं। आप लोगों के लिए कोई भी ऐसा वीडियो मेरे चैनल पर आप देख सकते हैं जो आपके फ़ायदे के लिए ना हो।
प्रयास रहता है कि आप लोगों के लिए बेहतर से बेहतर कंटेंट दें और चाहे समय थोड़ा आंसर की मैंने देर से निकाली, लेकिन आंसर एक एक, एक सर्च किया ताकि आप लोगों को किसी प्रकार की असहमति ना बने और किसी प्रकार की प्रश्न को लेकर के असावधानी महसूस ना हो। तो ये आज की श्रृंखला थी 150 प्रश्नों की, जिसको आप लोग देख सकते हैं। एक से लेकर 150 प्रश्न को हल करने में टाइम भी लगता है और एक एक को मैंने जांचा, विभिन्न सोर्सों से समझा। प्रयास ये किया गया कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न आपके सही बताए जाएं। गलती हो सकती है भाई, मानवीय शक्तियाँ होती हैं, थोड़ी बहुत गलत हो जाता है, लेकिन उसमें कोई बात नहीं, इतना तो आप लोग भी समझदार हैं। तो चलिए मैं फिर मिलता हूँ आप लोगों से। यूपी टेट की तैयारी आप लोग फिर से करते रहिए, अपनी तैयारी को कमज़ोर मत करिए, अपने हौसले को बढ़ा के रखिए। एग्जाम होगा, पेपर की खोपड़ी में एकदम छेद किया जाएगा और फाइनली हम लोग फिर से खड़े होंगे। फैसले और फासले हम लोगों को नहीं बढ़ाना है, हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ अपनी एग्जाम पर फोकस करना है। तो चलिए फिर मिलता हूँ ऐसे ही महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, जुड़े रहिए हमारे साथ। सभी लोगों को गुड नाइट।